और जैसे कि आप जानते हैं यह है सिता का घर और यहाँ पर सोहाना की बढ़ खेड़ी की तयारी चल रही है तो चली देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है अरे भाई चलो जल्ली सजावाट करो सोहाना के उठने से पहले ही हमें यह सब पंपिट करना होगा अरे हाँ राहुल जी लगबख हमारी सब तयारी हो गई है सोहाना की उठने से पहले ही हमने सब कुछ सजा लिया है अरे चल जल्ली से लगजा लगजा अरे चलो अच्छा हुआ यह लग गया देदी अब हमारी तयारी पूरी हो गई है पैरी हाथ सिता बहुत अच्छी बात है, सुहाना की उठने से पहले ही हमारी तैयारी हो जाएंगी अरे भाई क्या मुच्बत से लगाना पड़ता है ये, चलो अच्छा हुआ लग गया आखिरकार अरे भाई, तुम सब कुछ शाबाशी देनी होगी, तुम सबने मिलकर घर कितना अच्छे से सजाया है सब कुछ कितना जादा अच्छा लग रहा है, अब लग रहा है ना घर में बर्तेडे है वो अभी मेरी सुहाना का, अरे इसमें हम एक चीज भूढ रहे है, सुहाना का बर्तेडे केक अभी तक नहीं आया है अरे माफिकर ना करे हमने कब से केक और कर दिया है, बस केक आता ही होगा हमारी पूरी तयारी हो चुकी है, जैसी ही सुहाना उठीगे हम साथ में मिलकर हैपी वर्थडेडे विष करेंगे ओके सब रेडी है ना हाँ अरे भाई ऐसा लग रहा है सुहाना उठ रही है सब रेडी हो जाओ हाँ मेला बर्थी दी आयाद और मुझे कोई भी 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 मेला बर्थी दी किसको भी याद नहीं है और आरे यह जो पिलते हैं कि अपर उटका ओनों मारी आपको उजल और हाल सवान्म इसरी कुछ वरने दशल हमारी किशी। Where अभर मेरा पहला मैं हैं अबर्टेदे अर्हा आप शहाना के देखे जाता है। अरे आज हमारी सोहाना का बर्थडे है आज मुझे केक खाने के लिए मिलेगा मैं घास खाखा कर बोर हो चुकी हूँ अरे सोहाना बेटे चलो जल्ली से तुम नहाद होकर फ्रेश हो जाओ तुमारे फ्रेंड्स आते ही होंगे तुमारे साइड में प्यारा सा फ्रॉक रखा हुआ है ना तो मुझे पहन कर रेडी हो जाओ अरे ठीक ही ममा मैं जल्ली से नहादो की लेडी हो जाती हूँ अरे वाँ मेले कितना चा फ्लॉक है चलो मैं जल्ली से नहाने चले जाती हूँ अरे मेले पास नहाने के लिए बैच टब है यह नहीं मुझे इसनी जान पलाती है नहाना अरे कल मुहें देखो अभी तक सोहाना का मठधड़े केक आया नहीं है अरे मा मुझ पर हमेशे चुटते रहती है चलो मैं देखी लेता हूँ केक कहा तक पहुचा है चलो राहुल जी हम केक लेकर आते है अरे जीदी हमारी तयारी पुरी हो गई है ना देखो आप महमान आते ही होंगे अरे हाँ सिता तुम ठिकर मत करो हमने पुरी तयारी कर ली है अरे मैं सब हट जाईए सुहाना के केक आ गया है चलिए रामजी थोड़ी देर बैठ जाईए हम सुबा से उठकर कर रहे हैं बहुत जादा थकार हो गई है अरे हार राहु जी आप बहुत सही कहे रहे हैं मैं भी बहुत जादा ठक गया हुँ चलो भई भई बढट जाता हूँ मेरे सॉहाना का केक कितना दादा सोहा दिश्ली के निरा हैं वहाइंगा कि नोड़ा पसंदा कि और अधिसामा रेटी होकर आजाती है और इतना वर्ण केक और जादा शूंदड आहिए वा इतने विद्वर पहुट केक और कर आया है तकी शौमाच मुझे पैनेपल फ्लेवल बहुत जादा पशंद आया और तबी महमान आने लग जाते हैं अरे जल्दी चली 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 तुम दोरों कितनी जादा स्लो आ रहे हो यह लो तुम्हारा गिफ फैली थैंक्यू पिंगी मम्मा अली वह मुझे पिंगी मम्मा आप यहां पर बैच आये है अरे हां पारएल जी मैं बैच रही हूँ अरे पिंगी वेटना चली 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 अवह तो तुम्हारा कि बत्तरी में आने का पिर भी जाने तो मैं आ गई आगई और बैशे भी मैने फूलाना वाला डिलेश वहन आया है थ तिर दी नुबात पायल जी की घर पर आई हूँ मेशिया वेरी है बड़ी बढ़ी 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 है वो मुझे नहीं नहीं है मुझे के मालूम रूट अपनी शैली की शाथ पीचे आही लई थी ना अरे वो तो बहुत बातों दीवानी है एक दुशलेशे बाते कलती हुए आ लई होंगी अरे रूशी तुम्हारा भी बड़ी आ रहा है तुम पैसे सलेब्रेट करूँगी अरे प्रिया रोशी चलो जली से आ जाओ तुम दोरो हापर क्या बाते करते खड़ी हो है महमा आ रहे है अरे मम्हा यहां रहे है किसे विश खाना है अरे प्रिया उना है मममा में पॉर्स टाइम यहां मजै कैसे मालूम कि यहांब हापी बश्च्छों ₹ट सुँ नहीं हाँ निया जाते है अरे मेड़क हना सान है आ ए इता रहत लाक कान उर히 टेक्श आपने बाएफ्सिदे केकेट कर लो अहली ममा पहले मुझे मुझे अपने गीफ्स चाहिए विल में कच करư केकुए अचे सुहाना तॉर एसी बात है यह लो हमीर थो हमारी चैनलिंव घेट्स आद गीफ्ट अहली बाश ल리 फाहलें ना जाने इस में क्या है लो जल फे explored यह दाती हूँ आपको मुझे बहुत ज़्यादा पशन्द आया और इसके द्टेश्ड जूटी भी है एलिंग भी है फलें प्लस भी आपको मुझे घट पशन्द आया तो बहुत अच्राइब निगला है चलो मैंशी हापा लग देती हूं मम्मा आपने तो मुझे कुछ भी नहीं दिया है अरे आराम से खोलो यह गिफ मेरी तरफ से नहीं तो बस आने ही वाला है हुआ हुआ है और स्युआ है अपने आप और जाओं यह डाओं से तो इस वालो जाया है आपका चैंकी शो मास्ट मुझे आपका गीफ बहुत ज़या पशंद आया तुम्हें ये गाड़ी बहुत जादा पसंद थी ना देखो तुम्हारे पापा ने तुम्हारे लिए ला लिये एखले पापा झाल अपने मिले लिए गीफ नहीं लेकल आया और वेटे शोहना ऐसा ह अहली थैंक यू लाम अंकल तो बहुत दिनों शोची लई थी एक नहाने का टॉप होना मेला नहाना बहुत जान पुलाचा है अप्तों में टप के अंदर नहूंगी और बहुत जादा मज़े कलूंगी अहली लाम अंकल मुझे आपका गीफ बहुत जादा पशंद आया वेट अहली थैंक यू माँख ले लिया निकाह में पैशे बलबात किये यह प्लाच तो कुछ अच्छा नहीं दिख लहा है बहुत ले लेकिन मेली कोई शुटता ही नहीं है इता महंगा फ्लाच लेनी के क्या जलुट थी अहली सोहने बेटे तुमारे ममा का गिफ्टा भी वाकी ह है ना यह देखो इदर अहली यह क्या एक टॉमी हाँ सुहाना तुम्हें बहुत जादा पसंद है ना मैं तुम्हारे लिए एक वाल्दी टॉमी लेकर आई हूँ यह बहुत वफदार टॉमी है अहली थैंकी शूमाच ममा आपको केशी मालूम मुझे टॉमी बहुत जादा पशंद है अहली वह इतौमी तो कितना प्याला है मुझे टॉमी बहुत जादा पशंद आया और सुहाना बेटे तुम्हारा एक और एक सर्प्राइज आ रहा है अहली आज ना जाने मुझे कितने शाले गिफ्ट मिलेंगे हैलो शूहाना यह रहा सुहाना तुम्हारा गिफ देखो मैं अपनी कैटी को अपने शात में लेकर आई हूँ और अब में यहाप पले लहांगी छूफिया वहाले शात में लहींगी अरे हा सुहाना बेटे शूफिया ने तुम्हारे स्कुल में अटमिशन भी ले लिया है अबसे दे ते बहुत शानदा लहा और मुझे ममा आप मैं केक कट कर लए हूँ अहले मैं आज का दिन कभी नहीं भूलूँगी आज कर दिन मेले लिए बहुत खुशी का दिन है अहले यह क्या यह कौछी नहीं लल्की आ गई है अब मज़े शोहना से बद्ले लेने में बहुत जादा पलिशानी होंगी क्योंकि आप शोहना केक कट करने लगती है यह लीजी ममा पहले आप केक खाए अरे वह यह केक तो बहुत जादा पसे नाया में घ्या चले सौहना मैं में शब को देखी हूँ यह लीजी पिंकी की ममा यह लीजी दादी माँ अरे वाँ सुआदिश डिक रहा है ये लो चिंकी मिंकी ये लीजी चमेली माशी ये लीजी लाम अंकर अरे वाँ इतना स्वादिश केक मैंने अभी तक नहीं खाया क्या पाइनपल फिलेवर है मुझे तो बहुत जादा पसंद आया अरे ये ले गायू तेले वाश्ति भी अरे ये क्या दोस्तों गुंडू को तो कोई भी केक नहीं दे रहा है अरे ये क्या ये तो केक की तरफ जा रहा है अरे ये क्या दोस्तों गुंडू तो केक की पास चली गया है और गुड़ू अपना चहरा पुरा केक में भरा लेता है अरे गुड़ू ये क्या तुम्हें तो अपना चहरा पुरा केक में भरा दिया है और सब गुड़ू को लेकर हतने लगते है दोस्तों आपको हमारी कहानी केशी लगी अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हूँ तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने ना भूले थैंक्स पर वाच्चिंग